Hello friends, welcome to my StudyFit channel. दोस्तों, आज का टॉपिक है व्यक्तित्व यानी personality. आज व्यक्तित्व क्या है, व्यक्तित्व का अर्थ क्या है, व्यक्तित्व की विशेषता क्या है, व्यक्तित्व की परिभाषा क्या है, इसके बारे में आप बहुत अच्छे से समझ जाएंगे, कभी नहीं भूलेंगे। इससे संबंधित जो भी क्वेश्चंस आएंगे उसको आप आसानी से हल कर लेंगे, इसलिए वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, व्यक्तित्व क्या है। सबसे पहले व्यक्तित्व के अर्थ के बारे में हम जान लेंगे। व्यक्तित्व का अर्थ जो है लैटिन भाषा में पर्सोना शब्द से बना है, ठीक है, लैटिन भाषा के पर्सोना शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है मास्क या मुखौटा। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है, जैसे कि आप सब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आंसर सॉल्व करते होंगे तो इसमें ये personality की जो personality किस भाषा से बना है, तो लैटिन भाषा से। और personality का लैटिन भाषा में अर्थ क्या होता है, पर्सोना हो, पर्सोना शब्द से बना है, जिसका अर्थ मास्क या मुखौटा होता है। तो एक क्वेश्चन बहुत बार बना है, इसलिए इसको जरूर ध्यान में रखिए कि लैटिन व्यक्तित्व जो है लैटिन भाषा के पर्सोना शब्द से बना है और इसका अर्थ होता है मास्क या मुखौटा, ठीक है। तो एक क्वेश्चन आपका वेरी इंपॉर्टेंट है और हमेशा आता है। तो ये तो हम व्यक्तित्व के शाब्दिक अर्थ हम समझे कि लैटिन भाषा में के पर्सोना शब्द से बना है, जिसका अर्थ मास्क या मुखौटा है। अब हम सोचेंगे या जानेंगे कि व्यक्तित्व क्या है। व्यक्तित्व, जैसा कि पहले ये सोचा जाता था कि व्यक्तित्व जो है जिसका शरीर ठीक ठाक हो, दिल डोल अच्छा हो, स्वास्थ्य आकृति अच्छा हो, नाक नक्श अच्छा हो, मतलब देखने में अच्छा हो, ये सब चीजों को एक अच्छा personality माना जाता था। वह यानी कि वो खाली बाहरी दिखावा को देखते थे, बट ऐसा नहीं है। आज के युग में personality का मतलब होता है वो चारित्रिक रूप से गुणवान हो, आदतें क्या है उसकी, उसकी योग्यता क्या है, उसका एनवायरनमेंट क्या है, उसकी सामंजस्य क्षमता कितना है, वो कितना सामाजिक है, उसके निर्देशित लक्ष्य क्या है, आत्मचेतना कैसा है, शारीरिक मानसिक स्वास्थ्य कैसा है, सामंजस्य कैतना, कैसे स्थापित करता है, दृढ़ इच्छा शक्ति क्या है, इन समस्त चीजों का योग ही आज के युग में personality कहा जाता है, ठीक है। तो हम समझेंगे personality क्या है। कहने का तात्पर्य है कि personality जो है यानी जो व्यक्तित्व है अनुवान अनुवांशिकता प्लस वातावरण का योग है। अनुवांशिकता वो हो गया जो हमारे माता पिता से पीढ़ी दर पीढ़ी गुणों का स्थानांतरण होता है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में गुणों का स्थानांतरण ही क्या कहलाता है? अनुवांशिकता कहलाता है। तो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जो हमारे गुण स्थानांतरण होता है वो तो आपके अनुवांशिक रूप से मिल गए, ठीक है। और अनुवांशिक रूप से गुण तो मिल गए, बट उसको विकसित करने के लिए वातावरण में हम रहते हैं, सामाजिक वातावरण, आर्थिक वातावरण, खेलकूद वातावरण, तो उन सबसे परिपक्व होते हैं। तो इस प्रकार अनुवांशिकता और वातावरण का व्यक्तित्व जो होता है योग होता है। तो व्यक्तित्व के अंतर्गत हम उसके गुण को देखते हैं कि उसका गुण क्या है, विशेषता क्या है, ठीक है। उसके गुण के आधार पर हम कहते हैं कि वो शांत है, वो रौबदार है, ठीक है, उसका चरित्र कैसा है, उसकी आदतें कैसी हैं, किसी कार्य को बार बार दोहराने से वो आदत बन जाती है, ठीक है, तो उसकी आदतें कहती हैं कैसी हैं, उसकी एजिलिटी यानी योग्यता क्या है, इन सबको मिला करके हमारी personality बनती है, ठीक है। उसी के आधार पर हम कहते हैं कि वो बहुत रौबदार इंसान है, वो बहुत बदमाश है, या वो बहुत वीर है, या तो वो बहुत बुद्धिमान है। इस तरीके से हम जज करते हैं ना किसी को देखकर, हम कहते हैं अरे यार वो उस वो व्यक्ति जो है बहुत इंटेलिजेंट है। तो वो एक अपना personality की छाप छोड़ता है उस व्यक्ति के प्रति। तो जिसे हम किसी से कहते हैं कि वो व्यक्ति ऐसा था, तो हम बताते हैं कि उससे हमारे उसकी personality का पता चलता है, ठीक है। तो आ, ये था personality की personality के कुछ तत्व, जैसे कि हमारे उसका गुण कैसा है, उसका चरित्र कैसा है, उसकी आदतें कैसी हैं, उसकी एजिलिटी यानी योग्यता कैसी है। तो कुछ जनसाधारण, कुछ लोगों के कुछ दृष्टिकोणों के अनुसार अलग अलग दृष्टिकोण से अलग अलग personality को आ, समझा जाता है। जैसे कि जनसाधारण लोग जो है बाहरी व्यक्तित्व को व्यक्तित्व का पार्ट मान लेते हैं, personality को मान लेते हैं। बाहरी व्यक्ति जैसे हमारे खान पान, हमारा शरीर कैसा है, लंबा चौड़ा ऊंचा आकृति, डील डोल कैसा है, इस सबको देखते हैं। अब दार्शनिक दृष्टिकोण से वो आत्म अनुभूति को व्यक्तित्व के रूप में आंकते हैं। जैसे कि आत्म अनुभूति जो है में जैसा भी आत्म अनुभूति होगा उसके अकॉर्डिंग हम अपने लेवल को ऊंचा या नीचा कर सकते हैं, ठीक है। सामाजिक दृष्टिकोण, सामाजिक दृष्टिकोण से व्यक्ति को द्वितीय स्थान माना गया है और समाज को प्रथम, यानी कि जैसा व्यक्ति होगा वैसा ही समाज का निर्माण करेगा, ठीक है, जैसा व्यक्ति होगा वैसा ही समाज का निर्माण करेगा। मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से वंशानुक्रम वातावरण दोनों का मिश्रण व्यक्तित्व है। और मनोविश्लेषणात्मक के अनुसार, मनोविश्लेषणवाद के अनुसार, यानी कि मनोविश्लेषणवाद के जनक कौन है, उसको लाने वाले कौन है, इसके प्रतिपादक कौन है, आप सबको मालूम होगा कि सिगमंड फ्रायड हैं। तो इन्होंने personality को तीन भागों में बांटा है, इड, ईगो, सुपर ईगो। ठीक है, इसके बारे में आगे personality के टाइप्स के बारे में जब बताऊंगी तो डिटेल में बताऊंगी। ठीक है, अब हम बात करते हैं व्यक्तित्व की परिभाषा, विशेषताओं के बारे में। सबसे पहले क्या उसमें विशेषता होती है, क्या-क्या देखा जाता है, तो सबसे पहले हम देखेंगे कि उसमें सामाजिकता, फिर एकता व एकीकरण होना चाहिए, शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य अच्छा होना चाहिए, सामंजस्य करने की महान क्षमता होना चाहिए हर एक परिस्थितियों में, हर एक वातावरण में, और विकास की निरंतरता, यानी कि वो हमेशा एक अच्छे लेवल से सोचे, यानी कि वो थोड़े ही चीजों में संतुष्टि ना हो, हमेशा नई नई चीजों को ऑब्जर्व करने की या सीखने की उसमें तत्परता हो। ये अच्छे personality का गुण है। एंड निर्देशित लक्ष्य प्राप्ति, यानी हर एक इंसान का एक निर्देशित लक्ष्य होता है, उसके लक्ष्य को देखकर या जानकर हम ये कह सकते हैं कि आगे चलकर यह इंसान यह बन सकता है या इसका इतना विकास होगा या ये इतनी आगे तक निकलेगा, तो उसके personality या उसके लक्ष्य को ही देखकर ही हम पता लगा सकते हैं, बता सकते हैं उसको देखकर। ठीक है, आत्मचेतना, एक व्यक्ति में आत्मचेतना होना चाहिए, अपने अंदर की क्रियाओं को समझना चाहिए, यानी अपने आत्मचेतना को जागृत करना चाहिए। जितना ही आत्मचेतना हमारा जागृत होगा उतना ही हम उच्च लेवल पर जाएंगे। एंड नेक्स्ट है दृढ़ इच्छा शक्ति, यानी एक अच्छे personality का यह भी विशेषता होता है कि वो दृढ़ इच्छा शक्ति वाला होना चाहिए, जिस लक्ष्य को वो निर्धारित कर लिया है उसको प्राप्त करने में उसकी दृढ़ इच्छा हो। ठीक है, और वो किसी चीज से घबराता ना हो, अपने समस्त चीजों में सामंजस्य स्थापित कर लेता हो। तो इस प्रकार चाहे शारीरिक हो, मानसिक हो, सामाजिक हो, हर एक चीजों से वो सामंजस्य स्थापित करने वाला हो, तो ये हमारे एक अच्छे personality को डेवलप करता है, एक अच्छा personality माना जाता है। तो हमने क्या समझा personality का अर्थ और personality क्या है, personality को अलग-अलग स्तरों से क्या-क्या माना जाता है और personality की विशेषताएं क्या है। इस प्रकार आप personality के बारे में अच्छे से समझ गए होंगे, अब कोई भी डाउट नहीं होगा। तो अब हम बात कर लेते हैं personality के बारे में। विभिन्न विद्वानों के अनुसार अलग-अलग परिभाषाएं क्या दिए हैं उनका मत भी जान लेते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट परिभाषाएं जो आपके एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट होंगे उन्हीं को मैं यहाँ पे रखी हूँ। तो कुछ परिभाषाएं हैं, जैसे कि पहला है आलपोर्ट का विचार। आलपोर्ट का विचार है कि व्यक्तित्व व्यक्ति में उन मनःशारीरिक पद्धतियों का गतिशाली संगठन है जो वातावरण के साथ इसके अपूर्व समायोजन को निर्धारित करती है। यानी इनके परिभाषा, आलपोर्ट की परिभाषा वेरी इंपॉर्टेंट है और हर बार इनकी परिभाषा पूछा जाता है।
तो ये क्या कहे हैं, व्यक्तित्व व्यक्ति में उन मनः शारीरिक पद्धतियों का गतिशील संगठन है। ठीक है, जहां मनः शारीरिक पद्धतियों का गतिशील संगठन आ जाए वहां जान लेना कि ये personality की परिभाषा आलपोर्ट की है। मनः शारीरिक पद्धतियों का गतिशील संगठन, ठीक है, व्यक्ति में उन मनः शारीरिक पद्धतियों का गतिशील संगठन, ठीक है, ये जहां पे वर्ड आ जाए तो एक इसको की पॉइंट बना लीजिए, ये जहां पे आ जाए जान लेना कि personality की एक परिभाषा आलपोर्ट का विचार है। ठीक है, तो इनका परिभाषा क्या है, व्यक्तित्व व्यक्ति में उन मनः शारीरिक पद्धतियों का गतिशाली संगठन है जो वातावरण के साथ उसके अपूर्व समायोजन को निर्धारित करती है। ठीक है, वातावरण के साथ अपूर्व समायोजन को। एंड नेक्स्ट परिभाषा है आइजेंक का। इनका क्या कहना है कि व्यक्तित्व व्यक्ति के चरित्र, स्वभाव, बुद्धि तथा शारीरिक बनावट का थोड़ा बहुत ऐसा स्थायी और स्थिर संगठन है जो वातावरण के साथ उसके अपूर्व समायोजन को निर्धारित करता है। इनके भी परिभाषा में वातावरण के साथ अपूर्व समायोजन आया है, लेकिन इनके में क्या की पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि व्यक्तित्व व्यक्ति के चरित्र, स्वभाव, बुद्धि तथा शारीरिक बनावट का थोड़ा बहुत ऐसा स्थायी और स्थिर संगठन है, यानी कि चरित्र, स्वभाव, बुद्धि, शारीरिक बनावट जहां पे आ जाए वहां पे जान लेना कि आइजेंक की परिभाषा है। नेक्स्ट परिभाषा है वाटसन का, यानी इन, इनका कहना है कि लंबे समय तक किए गए वास्तविक निरीक्षण से प्राप्त विश्वसनीय सूचनाओं के आधार पर खोजी गई व्यक्ति की क्रियाओं का समूह उसका व्यक्तित्व है। यहाँ पे की पॉइंट आपको ढूंढना है व्यक्ति की क्रियाओं का समूह। जहां पे व्यक्ति की क्रियाओं का समूह personality की परिभाषा में आ जाए वहां पे जान लेना कि ये वाटसन का परिभाषा है। तो व्यक्ति की क्रियाओं का समूह, ठीक है, तो वाटसन ने क्या कहा है कि लंबे समय तक किए गए वास्तविक निरीक्षण से प्राप्त, यानी लंबे समय तक कोई किया गया वास्तविक परीक्षण है या निरीक्षण है, उससे प्राप्त जो विश्वसनीय सूचनाओं के आधार पर खोजी गई व्यक्ति की क्रियाओं का समूह उसका क्या होता है, व्यक्तित्व होता है। नेक्स्ट परिभाषा है मार्टन प्रिंस की। इनका कहना है कि व्यक्ति की सभी प्रकार की जन्मजात प्रकृतियों, आवेगों, प्रवृत्तियों, इच्छाओं, मूल प्रवृत्तियों या अनुभवों द्वारा अर्जित बातों का योग व्यक्तित्व है। यहाँ पे दो की पॉइंट आपको पकड़ना है, एक जन्मजात प्रकृति और एक अर्जित बा, अर्जित बातों का योग, ठीक है, बातों का योग जहाँ पे आ जाए और एक जन्मजात प्रकृति, ठीक है, जन्मजात चीजों के बारे में जो हम बताए हूं या बातों का योग शब्द आ जाए वहां मार्टिन प्रिंस की परिभाषा होगी। यानी कि इनका कहना है कि व्यक्ति की सभी प्रकार की जन्मजात प्रकृतियों, आवेगों, प्रवृत्तियों, इच्छाओं, मूल प्रवृत्तियों, अनुभवों द्वारा अर्जित बातों का योग क्या है, व्यक्तित्व है। ये जन्मजात प्रकृतियों को ज्यादा प्रभावशील मानते हैं। नेक्स्ट परिभाषा है, परिभाषा है मन की। मन के अनुसार व्यक्तित्व की परिभाषा एक व्यक्ति के ढांचे उसके व्यवहार के रूपों, रुचियों, अभिवृत्तियों, सामर्थ्यों, योग्यताओं और अभिरुचि के सबसे अधिक लाक्षणिक संकट संकलन के रूप में भी की जा सकती है। यानी यहाँ पे की पॉइंट लाक्षणिक संकलन है। जहाँ पे लाक्षणिक संकलन का बात आ जाए वहां पे मन की परिभाषा होगी। तो मन की परिभाषा क्या है? व्यक्तित्व की परिभाषा एक व्यक्ति के ढांचे, व्यवहार के रूपों, रुचियों, अभिवृत्तियों, सामर्थ्यों, योग्यताओं और अभिरुचि के सबसे अधिक लाक्षणिक संकलन के रूप में की जा सकती है। लाक्षणिक संकलन की पॉइंट बना सकते हैं या उसके ढांचे, व्यवहार, रुचि, अभिवृत्ति या सामर्थ्य, योग्यता, अभिरुचियों को बना सकते हैं। ठीक है, ये सब बातें जिसमें आए वो मन की परिभाषा है। नेक्स्ट परिभाषा की जो वेरी इंपॉर्टेंट परिभाषा है, छोटा सा परिभाषा है, अक्सर एग्जाम में छोटे छोटे परिभाषाएं ज्यादा पूछी जाती है, इसलिए इसको जरूर याद कर लीजिएगा। वैलेंटाइन का कहना है कि व्यक्तित्व आंतरिक और अर्जित विन्यासों का जोड़ है, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है और इस, इनकी परिभाषा सबसे सत्य भी है, क्योंकि जो हमारा व्यक्तित्व होता है इन्वायरमेंट एंड हेरिडिटी का योग होता है, तो इनका कहना है कि व्यक्तित्व आंतरिक और अर्जित विन्यासों का जोड़ है। ठीक है, आंतरिक और अर्जित विन्यासों का जोड़ जहां पे आ जाए वैलेंटाइन की परिभाषा है। नेक्स्ट परिभाषा है बोरिंग की। इनका कहना है कि व्यक्तित्व किसी व्यक्ति का उसके परिवेश से समीचीन समायोजन है। जहाँ पे परिवेश से समीचीन समायोजन आए वहां पे बोरिंग की परिभाषा है। तो व्यक्तित्व किसी व्यक्ति का उसके परिवेश से समीचीन समायोजन है। ठीक है, गुथरी, नेक्स्ट परिभाषा है गुथरी की। इनका कहना है कि व्यक्तित्व की परिभाषा सामाजिक महत्व की उन आदतों तथा आदत संस्थान के रूप में की जा सकती है जो स्थिर तथा परिवर्तन से अवरोध वाला हो। यहाँ पे जहाँ पे आदतों की बात आए, ठीक है, वहां पे जान लेना कि गुथरी की परिभाषा है। ठीक है, आदतों की जहां बात आए वहां जान लेना कि गुथरी की परिभाषा है। ठीक है, व्यक्तित्व की परिभाषा सामाजिक महत्व की उन आदतों तथा आदत संस्थान के रूप में की जा सकती है जो स्थिर तथा परिवर्तन से अवरोध वाला होता है। नेक्स्ट परिभाषा है फरिक्स की। फरिक्स की परिभाषा क्या है? व्यक्तित्व संस्कृति का वैयक्तिक पक्ष है। तो संस्कृति का वैयक्तिक पक्ष जहाँ हो वो फरिक्स की परिभाषा। नेक्स्ट परिभाषा है रॉस की, जो वेरी इंपॉर्टेंट है, व्यक्तित्व समाज द्वारा मान्य और अमान्य दोनों का संतुलन है। ठीक है, ये क्या कहे कि व्यक्तित्व समाज द्वारा मान्य और अमान्य दोनों का क्या है, संतुलन है। और नेक्स्ट परिभाषा है गिलफोर्ड की। गिलफोर्ड का कहना है कि व्यक्तित्व गुणों का समन्वित रूप है। ठीक है, गिलफोर्ड क्या है, गुणों का समन्वित रूप। ठीक है, जहाँ पे गुणों का समन्वित रूप आ जाए वहां पे समझ लेना गिलफोर्ड की परिभाषा है। तो दोस्तों ये था personality की परिभाषा, अर्थ, विशेषता के बारे में। तो I hope कि आपको इसके बारे में बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। एंड नेक्स्ट वीडियो में personality का वर्गीकरण यानी personality के प्रकार की बात करूंगी, जिसे जिसमें हिपोक्रेट्स द्वारा जो कफ, काले पित्त, पीले पित्त को वर्गीकृत किए हैं, क्रेस्मर द्वारा जो पिकनिक, एथलेटिक, अस्थेनिक में वर्गीकृत किए हैं, सेल्डन द्वारा जो इंडोमोर्फिक, मेसोमोर्फिक और एक्टोमोर्फिक में डिवाइड किए हैं, इन सब के बारे में डिटेल में बताऊंगी। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए। एंड पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।